Hello friends, welcome back to my channel. आज हम क्विक रिवीजन में HPSSC के प्रीवियस ईयर HP GK के क्वेश्चंस को रिपीट करेंगे, जिसमें से आपको आने वाले जो एग्जाम्स है उसमें हेल्पफुल हो सकती हैं। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, sex ratio wise rank of Himachal Pradesh in India as per census 2011 was. जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल में प्रदेश का भारत में लिंग अनुपात की दृष्टि से क्रम है, तो ये टेंथ नंबर पे है। ऑप्शन डी जो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, total Vidhan Sabha constituencies in Mandi district of Himachal Pradesh are. Himachal Pradesh के मंडी जिले में कुल विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र है तो ये दस है, और सबसे ज़्यादा जो है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है पंद्रह है, और सबसे कम जो है किन्नौर में एक है, और लाहौल स्पीति में भी एक है, तो और शिमला में आठ है। ये आप याद रखें क्योंकि अभी इलेक्शन लगी हुई है तो पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, Jhanjhar Dhar is located in which district of Himachal Pradesh. Jhanjhar Dhar Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? तो ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Yashpal a famous Hindi author belong to which present district of Himachal Pradesh. तो ये यशपाल जो ये है ये डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर को बिलोंग करते थे, ऑप्शन डी जो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kaleshwar fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh. Kaleshwar Mela Himachal Pradesh के किस जिले में मनाया जाता है? तो ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kamru a famous place located in which district of Himachal Pradesh. तो कामरू जो है ये किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Parvati is a tributary of which river of Himachal Pradesh. तो पार्वती जो है ब्यास की ट्रिब्यूटरी है, ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the smallest wild life sanctuary in Himachal Pradesh. कौन सा हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा वाणिज्य अरब है? तो इसमें जो option D none of these right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first heritage city in Himachal Pradesh. तो ये है मंडी, ऑप्शन डी जो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which district of Himachal Pradesh has lowest schedule caste population. तो इसमें जो है लाहौल स्पीति की सबसे कम है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is popularly known as Ellora of the Himachal. तो एलोरा जो है मशहूर रॉक कट टेम्पल जो है कांगड़ा में डिस्ट्रिक्ट में उसे कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following was return unopposed to the first Lok Sabha. इसमें से आनंद चंद जी आए थे, तो ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the original capital of Bilaspur princely state was. तो बिलासपुर राज्य की मूल राजधानी थी नैना देवी, ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, When did the construction of Bhakra dam start? Bhakra dam की कंस्ट्रक्शन जो है नाइनटीन फोर्टी एट वन एट में स्टार्ट हुई थी। ऑप्शन ए जो इसका राइट आंसर है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, which is the most industrialised district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का सर्वाधिक औद्योगिकीकृत जिला कौन सा है? तो ये जो है सोलन डिस्ट्रिक्ट है। ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही प्रीवियस ईयर HPSSC की क्वेश्चन लेके आता रहूँगा तो जो आपको आने वाले एग्जाम में हेल्पफुल हो सकते हैं। Thank you.